तो जय हिंद मेरे प्यारे साथियों, कैसे हो आप सभी लोग? I hope कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, काफ़ी सारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो कि बार बार मैसेज कर रहे थे और पूछ रहे थे कि सर ये बताइए, भारतीय डाक विभाग में नई भर्ती कब आएगी, एबीपीएम, बीपीएम और ग्रामीण डाक सेवक के पदों पे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको पूरी जानकारी देने वाला हूँ कि भारतीय डाक विभाग की नई भर्ती कब आएगी। उसके अलावा काफ़ी सारे बच्चों का ये भी क्वेरी था कि सर मैं दो साल से तीन साल से लगातार फॉर्म को फिल कर रहा हूँ, लेकिन मेरा मेरिट सूची में नाम नहीं आता है, तो किस डिवीजन या किस सर्कल से फॉर्म को अप्लाई करना चाहिए जिससे कि मेरा नाम आ जाए। उसके अलावा हाई स्कूल में कितने परसेंटेज होने चाहिए जिससे कि आने वाली भर्ती में मैं फॉर्म को फिल कर सकूं, मेरा सिलेक्शन हो जाए। दोस्तों, इस वीडियो को ना आप लोग बिल्कुल अंत तक देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में आपको सारा जानकारी देने वाला हूं। काफ़ी सारे बच्चे ऐसे हैं जो कि पोस्ट प्रेफरेंस के बारे में बिल्कुल भी नहीं जानते हैं। पोस्ट प्रेफरेंस क्या होता है दोस्तों, इस चीज़ को आपको समझना बेहद जरूरी है। ये अगर समझ गए ना तो इसका मतलब ये जान लीजिए कि आपकी जो आने वाली भर्ती है भारतीय डाक विभाग में, इसमें फॉर्म आप लोग सही तरीके से फिल कर सकेंगे और कहीं ना कहीं सिलेक्शन का चांस आपका बढ़ जाएगा। तो वीडियो को अंत तक देखिएगा। चैनल पे अगर नए हो या फिर पहली बार हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा इसी प्रकार के गवर्नमेंट जॉब के मोर अपडेट के लिए। और दोस्तों, काफी सारे यूट्यूबर्स हैं, इन्फ्लुएंसर्स हैं जो कि बच्चों को भ्रमित करने का काम कर रहे हैं। जानते हैं क्या कहते हैं? कहते हैं कि अगर आपका हाई स्कूल में फिफ्टी परसेंट मार्क्स हो, सिक्सटी परसेंट मार्क्स हो तो आप फॉर्म को फिल कर दीजिए, आपका मेरिट सूची में नाम आ जाएगा, आपका सिलेक्शन हो जाएगा, जो कि पूरी तरीके से रॉन्ग है दोस्तों, बिल्कुल एकदम गलत इंफॉर्मेशन है। दोस्तों, हकीकत क्या है मैं आपको बताना चाहता हूं। देखिए, अगर भारतीय डाक विभाग की नई वैकेंसी के बारे में अगर आपको मालूम होगा या फिर पुरानी वैकेंसी के बारे में थोड़ी सी भी जानकारी आप रखते होंगे ना, तो आपको ये जरूर मालूम होगा दोस्तों कि जो मेरिट सूची आती है उसका कट ऑफ कितना जाता है। मैं आपको बता रहा हूँ, अभी रिसेंटली में स्पेशल ड्राइव की छठवीं मेरिट सूची जारी हुई थी और उसके कट ऑफ की अगर मैं बात करूंगा ना तो ninety five percent, ninety seven percent, ninety eight percent इस प्रकार से कट ऑफ देखने को मिल रहा है। कुछ कुछ सर्कल तो ऐसे हैं जहां पर हंड्रेड परसेंट का भी कट ऑफ देखने को मिल रहा था दोस्तों। और ये यूट्यूबर कह रहे हैं कि fifty percent, fifty five percent, sixty percent में आपका नाम आ जाएगा। बच्चों को बिल्कुल बेवकूफ़ बनाने का काम किया जा रहा है। और एक बात मैं आपको बता देना चाहता हूं कि देखिए, सही और गलत में आप लोग भी परख करना सीखिए कि कौन सा चैनल है जो कि आपको सही जानकारी देता है, कौन सा चैनल है जो कि आपको झूठी जानकारी देना चाहता है, देता है। तो इस चीज़ को आप लोग परखने की कोशिश कीजिए, ठीक है ना। इतने समझदार आप लोग खुद हैं जिसमें कि सही और गलत का आप लोग फर्क समझ सको। आइए वीडियो को कंटिन्यू करते हैं दोस्तों। सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं, भारतीय डाक विभाग में जो आपकी नई भर्ती आएगी वो बीपीएम, एबीपीएम और डाक सेवक के पदों पर भर्ती आएगी दोस्तों। हर साल होता क्या है कि दो बार वैकेंसीज आती हैं, एक जनवरी माह में और एक आता है मई जून में। तो जैसा कि आप सभी लोग को मालूम है दोस्तों कि जनवरी का माह चल रहा है और जनवरी के महीने में लास्ट में आपको ये नई भर्ती देखने को मिलेगी। कुल मिलाकर कहने वाली बात यह है कि पच्चीस जनवरी के बाद में, ठीक है ना, पच्चीस जनवरी के बाद में आपको भारतीय डाक विभाग की ये नई भर्ती देखने को मिलेगी दोस्तों। नंबर ऑफ टोटल सीट की बात करेंगे तो पच्चीस हजार से लेकर के तीस हजार के पदों पर ये नई भर्ती आपको देखने को मिलेगा।
जिसमें कि दसवीं पास ऑल इंडिया मेल और फीमेल दोनों के दोनों अप्लाई कर सकते हैं। किसी प्रकार का कोई भी एग्जाम नहीं होता है, मेरिट बेस्ड सिलेक्शन होता है। दोस्तों आप सभी लोग को मालूम है दसवीं के परसेंटेज के आधार पे आपका मेरिट लिस्ट तैयार होता है और उसके बाद आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है। दो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होते हैं दोस्तों, दोनों डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन सक्सेस हो जाने के बाद आपका ट्रेनिंग होगा और उसके बाद फाइनली आपको ज्वाइनिंग दे दिया जाता है। अब सवाल ये आता है, काफ़ी सारे बच्चे जानना चाहेंगे कि सर ये बताइए दसवीं में कितने परसेंट मार्क्स होने चाहिए जिससे कि मेरा नाम आ जाए। दोस्तों ये जानना बेहद जरूरी है। मैं आपको यहाँ पे झूठी तसल्ली नहीं दूंगा कि आपके 50% मार्क्स हो, 55% मार्क्स हो या फिर 60% मार्क्स हो तो आपका मेरिट सूची में नाम आ जाएगा। देखिए जो चीज़ सही नहीं है उसकी जानकारी मैं आपको क्यों दूं यार, जो ऑथेंटिक जानकारी होती है वो मैं आपको इस चैनल के माध्यम से देता हूं। देखिए हकीकत यह है कि अगर आपके हाई स्कूल की अगर मैं बात करूंगा तो अगर आप जनरल या फिर ओबीसी कैटेगरी के अंतर्गत आते हो, ठीक है ना, तो आपके 80% प्लस मार्क्स हैं तो आप अप्लाई कर दीजिए, आपका किसी भी मेरिट सूची में नाम आने का चांस है। लेकिन डिपेंड करता है कि आपने पोस्ट प्रेफरेंस किस प्रकार से दिया है और इस चीज़ को आप लोग जरूर समझिएगा, ठीक है। उसके अलावा दोस्तों अगर आप एससी या फिर एसटी कैटेगरी के अंतर्गत आते हो तो 75% मार्क्स हैं, इससे ज़्यादा है तभी अप्लाई कीजिएगा। अगर इससे कम है दोस्तों तो कब बहुत कम चांस है कि आपका मेरिट सूची में नाम आ जाएगा। देखिए जो हकीकत है वो हकीकत है। जिनके की कम परसेंटेज है ना हाई स्कूल में, उनके साथ मेरी बहुत सिंपैथी है यार, और मैं भी चाहता हूं कि आपके जितने भी पर, जितने लोगों के कम परसेंटेज है ना आपके भी नाम आ जाएं। लेकिन देखिए हकीकत यही है कि यहाँ पर कंपटीशन बहुत ज़्यादा है, तो जिनके ज़्यादा परसेंटेज मार्क्स रहेंगे ना, जिनके जितना ज़्यादा परसेंटेज मार्क्स रहेगा उनको उतना ही यहाँ पर बेनिफिट मिलेगा। तो इससे ज़्यादा परसेंटेज हो तभी आप लोग अप्लाई कीजिएगा और इससे कम परसेंटेज हो तो अप्लाई करना मुझे नहीं लगता कि ठीक रहेगा, ठीक है ना। अब सबसे बड़ी बात यह आती है कि सर ये बताइए, अच्छा इसके अलावा एक बात मैं आपको और बताना चाहता हूं पीडब्ल्यूडी कैटेगरी वालों के लिए, ठीक है ना, जिनका 60% प्लस मार्क्स हो यानी कि 60% से ज़्यादा मार्क्स हो तो आप लोग बिल्कुल अप्लाई कर दीजिएगा भारतीय डाक विभाग की इस आने वाली वैकेंसी में। अब सबसे बड़ी बात यह आती है कि सर ये बताइए फॉर्म कहाँ से अप्लाई करना चाहिए। तो देखिए दो क्षेत्र होते हैं दोस्तों, एक होता है हिंदी भाषी क्षेत्र और एक होता है नॉर्थ ईस्ट का रीजन और तीसरा होता है साउथ एरिया, ठीक है ना, यानी कि साउथ भारत। तो मैं सबसे पहले बात करूंगा हिंदी भाषी क्षेत्र की कि अगर आप मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उत्तर प्रदेश, बिहार, राजस्थान, हिमाचल प्रदेश, झारखंड, दिल्ली और उत्तराखंड से आते हो तो कोशिश ये कीजिएगा कि आप लोग ग्रामीण क्षेत्र को टारगेट कीजिएगा। देखिए शहरी क्षेत्र की तरफ क्या होता है कि बच्चे ज़्यादा अप्लाई करते हैं वहाँ, इसलिए जो है वहाँ का कट ऑफ बहुत ज़्यादा जाता है। लेकिन अगर आप ग्रामीण क्षेत्र की तरफ से अप्लाई करोगे तो वहाँ पर बच्चे काफ़ी कम अप्लाई करते हैं, वहाँ का कट ऑफ कम जाता है, जिससे कि आपके अगर थोड़े परसेंटेज कम भी रहेंगे ना तो आपके पर सिलेक्शन के जो चांसेस है वो कहीं ना कहीं ज़्यादा रहेगा, बढ़ जाएगा। तो कोशिश ये कीजिएगा कि कौन सा डिवीजन सिलेक्ट करना है, तो ग्रामीण डिवीजन को आपको सिलेक्ट करना है। बाकी देखिए हरियाणा, पंजाब ऐसे राज्य है ना दोस्तों, यहाँ के कट ऑफ की अगर मैं बात करूंगा तो हमेशा 100% जाता है और वहाँ पे 99 और 100 ही जाएगा, इससे कम वहाँ पे जाएगा ही नहीं। तो अगर आप हरियाणा या हरियाणा या पंजाब से आते हो ना तो आप लोग अदर सर्कल से फॉर्म को फिल कीजिएगा, जिससे कि आपके जो कट ऑफ है, अगर आपके थोड़े ठीक ठाक परसेंटेज मार्क्स है ना, तो आपके नाम आने का चांस जो है वो बढ़ जाएगा। उसके अलावा अदर सर्कल की अगर मैं बात करूंगा, जैसे नॉर्थ ईस्ट उड़ीसा, असम, गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, केरल और जम्मू एंड कश्मीर दोस्तों, तो यहाँ पर अगर आपके 75 से लेकर के 80% मार्क्स के बीच में अगर मार्क्स होगा ना, तो ये मान के चलिए कि आपके मैक्सिमम चांस है मेरिट लिस्ट में नाम आने का। लेकिन यहाँ पे होता क्या है दोस्तों कि नॉर्थ ईस्ट में जो है वहाँ पे लोकल लैंग्वेज का देखिए अंतर आ जाता है, ठीक है ना। नॉर्थ ईस्ट में दूसरा लैंग्वेज चलता है। उसके अलावा उड़ीसा में की अगर मैं बात करूँगा तो उड़ीसा में उड़िया बोला जाता है, असम में असम बोला असमिया बोला जाता है, गुजरात में गुजराती बोला जाता है, महाराष्ट्र की बात करूँगा तो मराठी बोला जाता है, है ना। तो दोस्तों इन सब एरिया में अगर आप फॉर्म को फिल करते हैं तो यहाँ का लोकल लैंग्वेज आपको आना चाहिए, तभी आप फॉर्म को फिल कर पाएंगे। हालांकि ये सब स्टेट ऐसे हैं ना, ये सब ऐसे सर्कल हैं दोस्तों जहाँ का कट ऑफ काफ़ी कम जाता है। मतलब बच्चों का सिलेक्शन नॉर्थ ईस्ट की अगर मैं बात करूँगा तो 70% में भी होते हैं, 75% में भी होते हैं, लेकिन डिपेंड ये करता है कि यहाँ के लोकल लैंग्वेज आपको आनी चाहिए, तभी जाकर के आप फॉर्म को फिल कर सकते हैं। बाकी साउथ रीजन की मैं बात करूँगा तो वहाँ का कट ऑफ जो है ज़्यादा जाता है। तमिलनाडु, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश की अगर मैं बात करूंगा तो 90% प्लस का कट ऑफ आपको वहां भी देखने को मिलेगा। अब सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि सर ये बताइए पोस्ट प्रेफरेंस क्या होता है और ये किस प्रकार से देना चाहिए, इस चीज़ को आप लोग बहुत अच्छे से समझिएगा दोस्तों। देखिए पोस्ट प्रेफरेंस की अगर मैं बात करूंगा ना तो सबसे पहले आप लोग एक सर्कल चूज करते हो कि हाँ मुझे उत्तर प्रदेश से अप्लाई करना है, मुझे राजस्थान से अप्लाई करना है, कि मुझे झारखंड से अप्लाई करना है। जहां से आप इंटरेस्टेड हो वो सर्कल चूज कर लेना है। उसके अंतर्गत कई सारे डिवीजन आते हैं दोस्तों, ठीक है ना। तो एक डिवीजन आपको पकड़ लेना है। कोशिश ये कीजिएगा कि जो ग्रामीण क्षेत्र का जो डिवीजन होता है ना उसको आप लोग पकड़िएगा, ठीक है ना। उसको अगर टारगेट करेंगे तो वहां से कट ऑफ जो है वो काफी कम जाता है। और एक डिवीजन के अंतर्गत में कई सारे post office आते हैं दोस्तों, ठीक है ना। एक डिवीजन में कई सारे post office आते हैं, उसमें आपको ये देखना है कि सबसे पहले आपकी कैटेगरी क्या है। जैसे कि जनरल होता है, जनरल में मान लीजिए कि 500 सीटें हैं। ओबीसी की अगर मैं बात करूंगा तो इसमें से 300 सीटें हैं। एससी की बात करूंगा तो इसमें 100 सीटें हैं। आप आते एससी से हो तो आप क्या कीजिएगा कि एससी से तो अप्लाई कीजिएगा, उसके अलावा ओबीसी और जनरल से भी अप्लाई कर दीजिएगा। कहने का मतलब है नंबर ऑफ टोटल फीट को देखना है, आपकी कैटेगरी में नंबर ऑफ टोटल फीट कितना है। अगर आप एससी के अंतर्गत आते हो 100 सीटें हैं तो आपको एससी में अप्लाई करना है, उसके अलावा ओबीसी और जनरल से भी अप्लाई कर देना है। ये होता है पोस्ट प्रेफरेंस देने का सही तरीका। जैसे कभी आप लोगों ने देखा होगा ना कि कम परसेंटेज वाले बच्चों का नाम आ जाता है, ज़्यादा परसेंटेज वालों को बच्चों का नाम नहीं आता है, तो वो क्यों होता है? ये ऐसे होता है दोस्तों कि वे बच्चे पोस्ट प्रेफरेंस सही से दिए होते हैं, इस वजह से उनके कम परसेंटेज में भी सिलेक्शन हो जाता है, नाम आ जाता है। और दोस्तों मैं आपको बता रहा हूं कि अगर किसी भी डिवीजन से अगर आपने फॉर्म को फिल किया है, उस डिवीजन में सबसे हाईएस्ट परसेंटेज अगर आपका होगा तो आपका मेरिट सूची में नाम तो आएगा ही आएगा ना। और अदर डिवीजन से आपसे ज़्यादा परसेंटेज वाले मार्क्स अगर उनके होंगे तो उनके नाम आएंगे। तो यहाँ पे होगा क्या कि आपके कम परसेंटेज होगा तो भी आपके नाम आ सकते हैं, और जिनके ज़्यादा परसेंटेज होंगे ना उनके दूसरे मतलब डिवीजन से नाम आने के चांसेस रहेगा, ठीक है ना। तो इस चीज़ को आप लोग बिल्कुल समझिएगा, ठीक है ना। पोस्ट प्रेफरेंस देने का ये सही तरीका है। और दोस्तों मैं आपको बता देना चाहता हूँ, काफ़ी सारे बच्चे ये पूछ रहे थे कि सर ये बताइए कि शेड्यूल सेकंड का सिलेक्शन प्रोसेस जो है वो बढ़ाया जाएगा कि नहीं। जैसा कि आप सभी लोग को मालूम है, शेड्यूल सेकंड की वैकेंसी की मैं बात करूंगा तो अभी छः मेरिट लिस्ट जारी हुआ है और छठवां मेरिट लिस्ट इकतीस दिसंबर दो हज़ार तेईस को जारी किया गया था। तो दोस्तों भारतीय डाक विभाग की तरफ से अपडेट आ रहा है कि शेड्यूल सेकंड की जो वैकेंसी आई थी तीस हज़ार इकतालीस पोस्ट पर, इसका सिलेक्शन प्रोसेस का लास्ट डेट अब नहीं बढ़ाया जाएगा। क्योंकि अगर इसका सिलेक्शन प्रोसेस का लास्ट डेट अगर बढ़ाया जाता ना तो होता क्या दोस्तों कि भारतीय डाक विभाग की जो नई भर्ती है इसमें कहीं ना कहीं आपको डिले देखने को मिलता, देरी देखने को मिलता। फिर ये जो वैकेंसी है ये जनवरी के अंत में ना आकर के फरवरी या फिर मार्च में आती। लेकिन ये जो नई भर्ती आने वाली है भारतीय डाक विभाग में, ये आपको जनवरी के लास्ट में यानी कि पच्चीस जनवरी के बाद में कभी भी देखने को मिल सकता है। जैसा कि आप सभी लोगों को मालूम होगा दोस्तों कि दो हज़ार बाईस तेईस की अगर मैं बात करूंगा ना तो दोस्तों एक लाख बीस हजार से ज़्यादा पदों पर भर्ती आई थी भारतीय डाक विभाग की अगर मैं बात कर रहा हूं, ठीक है ना। सबसे पहले चालीस हज़ार आठ सौ नवासी सीट पे भर्ती आई थी, उसके अलावा शेड्यूल सेकंड करके वैकेंसी आई थी, फिर स्पेशल ड्राइव करके वैकेंसी आई थी, यानी कि वैकेंसी का बिल्कुल अंबार लगा हुआ था दोस्तों, बिल्कुल बाढ़ लगा हुआ था। और इस साल दो हज़ार चौबीस में भी भर्तियाँ बहुत आएंगी दो, दोस्तों, खूब वैकेंसी निकलेगी, क्योंकि दो हज़ार चौबीस में है लोकसभा चुनाव और इस साल इतनी भर्तियाँ आएंगी ना कि आप लोग फॉर्म को अप्लाई करते करते थक जाओगे। बशर्ते है कि आप सभी लोग अपना डॉक्यूमेंट्स जो है वो तैयार रखिएगा। आवश्यक दस्तावेज की अगर मैं बात करूंगा तो काफ़ी सारे वीडियोस में मैंने बताया था और इस बार फिर बता देना चाहता हूं कि आवश्यक दस्तावेज क्या लगेगा आपका। तो सबसे पहले तो हाई स्कूल का मार्कशीट होना चाहिए, उसके बाद आपके पास कास्ट सर्टिफिकेट होना चाहिए, वो भी सेंट्रल लेवल का। देखिए हाई स्कूल का जो आपका मार्कशीट होगा और जो आधार कार्ड होगा ना, उसमें डेटा जो है आपका बिल्कुल सेम होना चाहिए। ऐसा नहीं कि आधार कार्ड में नाम अलग है और उसके बाद टेंथ के मार्कशीट में नाम अलग है, डेट ऑफ बर्थ अलग है, वहाँ पे डेट ऑफ बर्थ अलग है, या फिर एड्रेस में कुछ अंतर है, तो इस तरह की चीज़ें नहीं चलेंगी। इस तरह की चीज़ें रहेंगी तो आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में रिजेक्ट कर दिया जाएगा। यानी कि आपका नाम, पता, father name, date of birth, address हर जगह सेम होना चाहिए सभी डॉक्यूमेंट्स में। तो कास्ट सर्टिफिकेट बनवा लीजिएगा। उसके अलावा डोमिसाइल सर्टिफिकेट यानी कि जिसे हम लोग परमानेंट निवास प्रमाण पत्र बोलते हैं वो बनवा लीजिएगा। आपके पास आधार कार्ड तो होना चाहिए, डेट ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट भी होना चाहिए, मेडिकल सर्टिफिकेट बनवा लीजिएगा, दो पासपोर्ट साइज फोटो होने चाहिए, वो तो होंगे ही। उसके अलावा दोस्तों कंप्यूटर सर्टिफिकेट की अगर मैं बात करूंगा तो देखिए अभी नोटिफिकेशन तो जारी नहीं किया गया है भारतीय डाक विभाग की नई भर्ती का, लेकिन मेरे अकॉर्डिंग अगर आप लोग कंप्यूटर सर्टिफिकेट बनवा लेते हो ना तो वो आपके लिए बेहतर रहेगा दोस्तों। क्या पता कि नई आने वाली नई भर्ती में वहाँ पे विभाग के द्वारा कंप्यूटर सर्टिफिकेट मांग लिया जाए तो आप लोग क्या करोगे। तो कम से कम तीन महीने से ऊपर का कंप्यूटर सर्टिफिकेट आप लोग बनवा लीजिएगा किसी कंप्यूटर इंस्टीट्यूट में। और अभी आपके पास समय है, बाद में अगर आप चाहोगे ना तो चाह करके भी नहीं बना पाओगे सर्टिफिकेट, क्योंकि काफ़ी दिक्कत का सामना करना पड़ता है दोस्तों, समय भी लगता है, इतनी जल्दी नहीं बनता है सर्टिफिकेट, आप सभी लोग को मालूम है। तो इस वजह से सारे डॉक्यूमेंट्स आपको अभी तैयार कर लेने हैं जब तक भर्ती नहीं आ रही है, और ज़्यादा दिन का समय नहीं है, बस एक सप्ताह के बाद आपको ये नई भर्ती भारतीय डाक विभाग में देखने को मिल जाएगी। तो दोस्तों यही सारा सब कुछ जानकारी देना था। वीडियो अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और इस नई भर्ती के रिगार्डिंग में अगर आपका कोई भी डाउट हो ना, कोई भी संदेह हो दोस्तों, कमेंट सेक्शन आपका खुला है, आप लोग कमेंट कर सकते हो, जिसका रिप्लाई मैं देने की पूरी पूरी कोशिश करूंगा। बाकी फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।